गाइस अगर आपका Budget करीब चौदह हज़ार रुपये के आसपास है और यदि आपको एक अच्छा सा स्मार्टफोन परचेज करना है तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं करीब चौदह हज़ार रुपये के अंदर आने वाले टॉप तीन बेस्ट स्मार्टफोन्स के बारे में। और गाइस मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो तीन स्मार्टफोन्स है वो मार्च 2020 तक लॉन्च हो चुके हैं और ये बिल्कुल लेटेस्ट और अपडेटेड लिस्ट है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं चौदह हज़ार रुपये के अंदर आने वाले सबसे बेस्ट यानी कि नंबर तीन स्मार्टफोन की। तो यहाँ पर मैंने पिक किया है सैमसंग के गैलेक्सी M30s smartphone को। अभी जो फ़ोन है वो सैमसंग गैलेक्सी M30 series का एक अच्छा खासा फ़ोन है जो कि अच्छे खासे प्राइस रेंज पर आता है और अपने साथ काफ़ी अच्छे स्पेक्स को भी लेकर आता है। इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलती है सिक्स पॉइंट फोर इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आती है। यहाँ पर आपको इन्फिनिटी यू वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। फ़ोन में सैमसंग का Exynos nine six double one chipset use किया गया है, जिसके चलते आप काफ़ी हाई एंड गेम्स भी बिना किसी प्रॉब्लम के खेल पाएंगे, क्योंकि इस चिपसेट में आपको कोर्टेक्स ए सेवेंटी थ्री वाले कोर्स मिल जाते हैं जो कि दो पॉइंट तीन की कार्ड्स की स्पीड पर रन करते हैं। इसके अलावा फ़ोन की एक एडवांटेज है ये है कि यहाँ पर आपको डेडिकेटेड स्लॉट भी मिल जाता है, जिसके चलते आप दो सिम कार्ड्स और एक माइक्रो एस डी कार्ड एक साथ यूज कर पाएंगे। फ़ोन में कैमरा की बात करें तो यहाँ पर ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। साथ ही सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी मिल जाता है। फ़ोन की जो दूसरी मेन एडवांटेज है वो है इसकी अच्छी खासी लंबी बैटरी, जो कि करीब 6000 एम ए एच की है। यहाँ पर आपको फास्ट चार्ज सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, साथ ही चार्जिंग के लिए U S B type C port भी दिया गया है। तो ये था overall Samsung Galaxy M30s का पैकेज, जो कि चौदह हज़ार रुपये के अंदर एक काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन कहा जा सकता है। अगर आपको सैमसंग के फ़ोन अच्छे लगते हैं तो आप डेफिनेटली इस फ़ोन के लिए जा सकते हैं। गाइस अब बात करते हैं चौदह हज़ार रुपये के अंदर आने वाले दूसरे अच्छे स्मार्टफोन की। यहाँ पर मैंने पिक किया है रेडमी के नोट 9 प्रो स्मार्टफोन को। अब ये जो फ़ोन है वो अभी रिसेंटली इंडिया में मार्च में लॉन्च हुआ है और ये भी काफ़ी अच्छे स्पेक्स अपने साथ लेकर आता है। चलिए बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की। तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंचज़ की I P S L C D display मिल जाती है, जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ आती है। फ़ोन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो ग्लास की है और साथ ही दोनों ही तरफ आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है। फ़ोन में पंच होल डिज़ाइन दिया गया है जो कि सेंटर में अलाइंड है। इसके अलावा जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर स्नैपड्रैगन 720G चिपसेट यूज किया गया है, जो कि मिड रेंज कैटेगरी में सबसे अच्छा चिपसेट कहा जा सकता है। यहाँ पर आप काफ़ी हाई एंड गेम्स बिना किसी प्रॉब्लम के खेल पाएंगे, आपको किसी भी तरह का कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा गाइस फ़ोन के कैमरा की बात करें तो यहाँ पर आपको forty eight plus eight plus five plus two megapixel count के साथ क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलता है। साथ ही 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। फ़ोन में दी गई है 5000 एम ए एच की दमदार बैटरी, जो कि 18 वोल्ट की क्विक चार्ज सपोर्ट के साथ आती है। गाइज यह फ़ोन भी काफ़ी अच्छा है और इस प्राइस रेंज में आपको इसका 464 वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। तो ये था ओवरऑल रेडमी के नोट 9 प्रो का पैकेज, जो कि एक काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है चौदह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर।
और गाइस जब फाइनली बात करते हैं हमारे नंबर वन स्मार्टफोन की, जो कि आपको सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करेगा, तो यहाँ पर मैंने पिक किया है रियलमी सिक्स स्मार्टफोन को। अब ये जो फ़ोन है वो भी रिसेंटली इंडिया में मार्च 2020 में लॉन्च हुआ था और काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पर इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया गया है। चलिए बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की। तो यहाँ पर आपको मिलती है 6.5 इंचज़ की I P S L C D display, जिसकी फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आती है। फ़ोन की अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज़ की इसकी रिफ्रेश रेट भी मिल जाती है, जो कि इस प्राइस रेंज में अब तक किसी और स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलती। फ़ोन हालांकि प्लास्टिक की बैक पैनल के साथ आता है, लेकिन फिर भी फ़ोन में आपको काफ़ी अच्छी खासी ड्यूरेबिलिटी देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में भी आपको पंच होल डिज़ाइन देखने को मिल जाता है, जिसके हिसाब से आप कह सकते हैं कि यह फ़ोन ट्रेंड के हिसाब से काफ़ी सही है। इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर मीडियाटेक का Helio G ninety T chipset use किया गया है और यह जो चिपसेट है वो गेमिंग के लिए बेस्ट माना जाता है मिड रेंज कैटेगरी के अंदर। तो आप इस बात से पता लगा सकते हैं कि गेमिंग के लिहाज से यह फ़ोन कितना ज़्यादा सही है। इस फ़ोन में भी डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाता है, जिसके चलते आप मेमोरी को एक्सपेंड कर पाएंगे और यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा सेटअप भी दिया गया है। फ़ोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, जिसके चलते आप इवन लो लाइट में भी काफ़ी अच्छी सेल्फीज क्लिक कर पाएंगे। फ़ोन में 4300 एम एच की दमदार बैटरी भी दी गई है, जो कि 30 वोल्ट के फास्ट चार्ज सपोर्ट के साथ आती है। यह बात मेरे को पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी कि चौदह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर आपको 30 वोल्ट की फास्ट चार्ज सपोर्ट देखने को मिल जाती है, तो यह भी एक काफ़ी अच्छी बात है। इसकी मदद से आप अपने फ़ोन को करीब एक घंटे में फुल चार्ज कर पाएंगे। सो गाइस, यह था रियलमी सिक्स का पैकेज, जो कि चौदह हज़ार रुपये के अंदर एक और सबसे अच्छा स्मार्टफोन कहा जा सकता है। सो गाइस, ये थे तीन ऐसे स्मार्टफोन जो कि मैंने पिक किए हैं चौदह हज़ार रुपये के अंदर। बाकी आप लोग हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके अनुसार चौदह हज़ार रुपये के अंदर कौन सा स्मार्टफोन सबसे अच्छा है। हमको जो स्मार्टफोन अच्छा लगेगा हम उस कमेंट को पिन कर देंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर स्मार्टफोन से रिलेटेड ऑसम कंटेंट डालते रहते हैं। हम मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.